आज का वीडियो वैसे लोग के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है जो भी लोग bihar polytechnic के स्टूडेंट हैं। तो जैसा कि आप सभी को मालूम होगा और मालूम नहीं होगा तो आप सभी को बता देते हैं कि जो bihar polytechnic मॉपअप जो काउंसलिंग है उसका जो रिजल्ट है वो फाइनली आ चुका है। तो बहुत सारे स्टूडेंट के द्वारा कमेंट किया गया था कि सर बता दीजिए कि आखिर हम लोग कहाँ से चेक कर पाएंगे, और कुछ ऐसे भी स्टूडेंट थे जो लोग चेक कर लिए हैं लेकिन उनको क्या है जो मॉपअप काउंसलिंग है इसमें भी कोई भी polytechnic कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है। तो इनके द्वारा कमेंट किया गया है कि सर हमको जो मॉपअप काउंसलिंग है इसमें भी कोई polytechnic कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है, तो अब आखिर आगे क्या करें। इसके साथ साथ इस वीडियो में आप सभी को भी बताने वाले हैं कि एडमिशन के लिए आप सभी को पटना जाना होगा या सीधे आपको जो polytechnic कॉलेज मिला है वहाँ पे जाना होगा। तो अगर आप लोग इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो आपके जितने भी डाउट है वो सभी के सभी क्लियर हो जाएंगे। इसीलिए आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपके जो भी डाउट हो, आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो, सबका आंसर मिल जाए। आप लोग भी bihar polytechnic के स्टूडेंट हैं और यह जान-, जानना चाहते हैं कि bihar polytechnic जो मॉपअप काउंसलिंग है उसका रिजल्ट आखिर कैसे चेक होगा, या वैसे स्टूडेंट जिनको मॉपअप काउंसलिंग में भी कोई भी polytechnic कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है तो आखिर उनको क्या करना होगा।
अगर जाए
तो सबसे पहले आप सभी को अपने मोबाइल में ये जो क्रोम ब्राउजर है इसको ओपन कर लेना होगा। फिर इसके सर्च बार में आप सभी को सर्च करना होगा बी सी ई सी। जैसे आप लोग सर्च कीजिएगा उसके बाद आप सभी को ये जो डेस्कटॉप साइट है इसमें ओपन कर लेना होगा। ओपन करके ये जो लिखा होगा B C E C government of Bihar, तब आपको एक बार यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तब आपके मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर कुछ इस प्रकार से दिखेगा। देखिए बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद, उसके नीचे लिखा होगा Bihar combined entrance competitive examination board. तो हम यही इसमें आप सभी को बताने वाले हैं कि आखिर आप लोग अपने ही मोबाइल से जो bihar polytechnic mop up counselling ka result है उसको कैसे चेक वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे और आप सभी के अपने youtube channel diploma classes पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सभी के पास जाते रहे।
तो इस कर सकते हैं।
एक और आप सभी को बात बता दें, वैसे स्टूडेंट जिनको मॉपअप जो काउंसलिंग है इसमें भी कोई भी polytechnic कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है तो आखिर आपको क्या करना होगा इसको जानने के लिए सबसे पहले आप सभी को इंस्टाग्राम पर मैसेज करना होगा। इंस्टाग्राम आईडी है diploma classes वन और उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। आप लोग वहां पर मैसेज जरूर कीजिएगा, आप सभी को बता देंगे कि आपको मॉपअप जो काउंसलिंग है इसमें भी कोई polytechnic जो कॉलेज है उसमें कोई ब्रांच अलॉट नहीं हुआ है तो आखिर आपको आगे क्या करना होगा। तो सबसे पहले आप लोग इस वीडियो को देख लीजिए और देखने के बाद अंत में एक बार इंस्टाग्राम पर मैसेज जरूर कर दीजिएगा। इंस्टाग्राम आईडी है डिप्लो, diploma classes वन और उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी को दे दिया गया है।
अब चलिए
आप सभी को बता दें कि आप लोग जो रिजल्ट है उसको कैसे चेक कर पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर लिखा है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, उसके नीचे लिखा हुआ है Download mop up round provisional seat allotment order of D C C P 2023, तब आपको एक बार यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे तब आपके मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर कुछ इस प्रकार से दिखेगा। तब आपको थोड़ा सा ऊपर की ओर स्क्रॉल कर देना होगा। जैसे आप लोग स्क्रॉल करेंगे तब आपके मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर कुछ इस प्रकार से दिखेगा, click here for mop up round counselling, ठीक है। तब आपको एक बार यहाँ पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तब आपके मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर कुछ इस प्रकार से दिखेगा। यहाँ पर लिखा होगा काउंसलिंग और यहाँ पे आप सभी को अपना रोल नंबर डालना है और जो काउंसलिंग हुआ था उस टाइम जो पासवर्ड बना होगा तो यहाँ पे आप सभी को डालना है पासवर्ड। उसके नीचे जो कैप्चा कोड है यहाँ पर फिलअप कर देना है और फिलअप करने के बाद जो साइन इन का ऑप्शन है यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तब आपके मोबाइल के स्क्रीन पर लिखेगा ओटीपी शेयर करने का, तो आप लोग अपने मोबाइल या ईमेल पर ओटीपी को शेयर कर दीजिएगा। तब एक जगह लिखेगा मतलब seat allotment रिजल्ट और आप लोग वहाँ पर क्लिक करके अपना जो polytechnic आप आखिर आपको कहाँ पे polytechnic कॉलेज मिला है आप लोग उसको चेक कर सकते हैं। अब चलिए आप सभी को बता दें कि आखिर आपको एडमिशन के लिए कहाँ जाना होगा, polytechnic कॉलेज में या तो आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख सकते हैं। यह एक स्टूडेंट का मॉपअप counselling का seat allotment रिजल्ट है और इनको जो है गवर्नमेंट polytechnic सीतामढ़ी मिला हुआ है। और आप सभी को बता दें यहाँ पर लिखा गया है कि जो आप लोग का रिपोर्टिंग डेट है वो 14 और 15 है, यानी आप सभी को दो दिनों के अंदर ही एडमिशन करा लेना होगा। अगर आप लोग दो दिनों में एडमिशन नहीं कराते हैं तो आपका बाद में एडमिशन नहीं हो पाएगा। और वैसे स्टूडेंट जिनका क्वेश्चन था कि सर एडमिशन के लिए पटना जाना होगा या polytechnic कॉलेज में, तो यहाँ पे आप सभी को लिखा गया है रिपोर्टिंग सेंटर, यानी आपको अपने polytechnic कॉलेज में ही जाना है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और एडमिशन के लिए। और आखिर आप सभी को कौन से polytechnic कॉलेज में कौन सा ब्रांच मिला है इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। और वैसे स्टूडेंट जिनको मॉपअप जो काउंसलिंग है उसमें भी कोई polytechnic कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है, तो आखिर आप सभी को आगे क्या करना होगा उसको जानने के लिए आप सभी लोग इंस्टाग्राम पर मैसेज जरूर कीजिएगा। इंस्टाग्राम आईडी है diploma classes वन और उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी को दे दिया गया है।